Welcome friends, स्वागत है आप सभी का M Techno चैनल में। और DRDO fireman fire engine driver से संबंधित सिलेबस अकॉर्डिंग जो general science, general awareness, general English और एटीट्यूड और मैथ रीजनिंग, इनसे संबंधित जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनसे रिलेटिव वीडियो रहेगी। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अधिकतर जो है डीआरडीओ के एग्जाम में ये क्वेश्चन, इससे रिलेटिव क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, समझिएगा क्वेश्चन को। तो शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन आंसर की वीडियो। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन रीजनिंग से संबंधित पूछा गया है, if the day before the day before yesterday is three day of Saturday then what day is it today. यानी कि फ्रेंड्स में पूछा गया यदि विगत परसों, परसों यानी कि कल और परसों से एक दिन पहले, परसों से एक दिन पहले, पहले की बात चली गई, भूतकाल चला गया, का दिन शनिवार से तीन दिन का दिन शनिवार है, उससे तीन दिन आगे आने वाला दिन, शनिवार से तीन दिन आगे आने वाला दिन हो तो वो कौन सा दिन होगा? तो वो शुक्रवार रहेगा फ्रेंड्स, क्योंकि विगत परसों से यानी कि परसों से एक दिन पहले पूछा गया है, परसों से एक दिन पहले शनिवार से फिर पूछा गया है कि शनिवार से तीन दिन आगे वाला दिन हो तो आज कौन सा दिन होगा? तो आज शुक्रवार दिन होगा। तो इसमें करेक्ट आंसर जो रहेगा ऑप्शन बी रहेगा, यानी कि फ्राइडे इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया if Ram is rich then Shyam but not rich as much as Mohan then is Shyam. यानी कि फ्रेंड्स में पूछा गया यदि राम श्याम से अधिक धनवान पैसे वाला है परंतु उतना नहीं जितना कि मोहन है, यानी कि मोहन सबसे धनवान है, तो श्याम क्या है? तो श्याम अधिक धनवान है या नहीं है, ये पूछा गया है इसमें कि तो श्याम क्या है। तो जो श्याम है ना फ्रेंड्स, वो मोहन से निर्धन है, यानी कि गरीब है, मोहन से गरीब है, पुअर देन मोहन। तो इसमें correct answer option C, C हो जाएगा कि श्याम जो है वो मोहन से गरीब है। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया Nikhil is eight year younger than his brother Rohan, what will happen to Rohan when he is twice as old as Nikhil. यानी कि फ्रेंड्स में पूछा गया कि निखिल अपने भाई रोहन से जो आयु है वो आठ वर्ष उसकी छोटी है, लेकिन रोहन क्या होगी, रोहन की आयु क्या होगी? तो रोहन की आयु पूछी गई जबकि वह निखिल, निखिल की आयु के दो गुना बड़ा है। तो जो निखिल की आयु है वो रोहन की जो आयु है उसकी आठ वर्ष छोटा है निखिल, तो जो इसमें रोहन की आयु होगी वो सोलह वर्ष हो जाएगी, यानी कि दुगनी हो जाएगी। तो जो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी रहेगा सोलह वर्ष, तो सोलह वर्ष इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया if sixteen June was a Friday in a particular year then on what date will the first Friday in the month of July fall in the that year. यानी कि फ्रेंड्स से पूछा है कि यदि विशिष्ट वर्ष में 16 जून को शुक्रवार था तो उसी वर्ष में जुलाई माह में पहला शुक्रवार किस तारीख को पड़ेगा? तो जो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी रहेगा, यानी कि सेवन जुलाई को उसी वर्ष के सेवन जुलाई को जो है पहला शुक्रवार पड़ेगा। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, starting from any end if your number is eleventh in a row then tell how many person are there in the row. यानी कि फ्रेंड्स इसमें पूछा गया है कि किसी भी छोर से शुरू करने पर यदि किसी पंक्ति में आपका नंबर जो है ग्यारहवें पर है तो अब बताइए कि पंक्ति में कितने व्यक्ति होंगे। अगर इस साइड से लास्ट वाली साइड से अगर चेक करें तब भी ग्यारहवें नंबर पे आपका नंबर आता है और स्टार्टिंग से चेक करें तो तब भी आपका नंबर जो है ग्यारहवें पे आता है। तो जो है उस पंक्ति में जो है कितने प्रश्न यानी कि व्यक्ति मौजूद हैं, ये क्वेश्चन में पूछा गया। तो जो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, यानी कि 21 हो जाएंगे, क्योंकि ग्यारहवां सेंटर में जो है आपका नंबर आगे से भी ग्यारहवां है पीछे से भी ग्यारहवां है, तो टोटल कितने हो गए 21 रहेंगे, क्योंकि 11 दूनी 22 होते हैं। अगर हम 22 मान के चलेंगे तो हमें पंक्ति में 22 लड़के होंगे, तो आपका नंबर जो है ग्यारहवें पर नहीं आएगा। लेकिन अगर पंक्ति में 21 होंगे तो आगे से अगर गिनती की जाएगी तो ग्यारहवें पे आएंगी और पीछे से अगर गिनती की जाए तब भी ग्यारहवें पर आपका नंबर आएगा। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया फ्रेंड्स, दिए गए विकल्पों में शब्द की तीन जोड़ी समान रूप से संबंधित हैं और एक जोड़ी अलग तरह से संबंधित है, उसी जोड़ी को ज्ञात करके बताइए कि अलग तरह से संबंधित कैसे है। तो फ्रेंड्स इसमें जैसे हिम सफ़ेद कलर का होता है, यानी कि जो हिम होता है वो सफ़ेद सफ़ेद कलर का रंग होता है। नींबू का जो रंग होता है वो येलो कलर होता है, यानी कि पीला होता है। पत्ती का जो कलर होता है ग्रीन कलर का होता है, हरा होता है। लेकिन चीनी का जो कलर होता है वो सफ़ेद होता है। तो चीनी का कलर सफ़ेद होता है लेकिन चीनी मीठी होती है, लेकिन ये अलग है। इन तीन ऑप्शनों में चीनी जो है सफ़ेद कलर की होती है लेकिन मीठी पूछी गई है, इसमें जवाब में मीठा है, लेकिन बाकी सब कलर पूछे गए हैं और चीनी ऑप्शन डी इसमें जो है अलग तरीके से संबंधित है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी रहेगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, घड़ी की दोनों सुइयां एक दिन में अधिकतम कितनी बार आपस में मिलती हैं? What is the maximum number of time both the hand of the clock will overlap in a day. यानी कि फ्रेंड्स में पूछा है कि घड़ी की दोनों सुइयां एक दिन में अधिकतम कितने बार अतिव्यापन करती हैं, तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी रहेगा, 22 बार जो है वो आपस में मिलती हैं, यानी कि ओवरलैप होती हैं। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा फ्रेंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, if G E C A standard for eight six four two then what will H F B D standard for. यानी कि फ्रेंड्स में पूछा है यदि जी ई सी ए का अर्थ एट सिक्स फोर टू है तो एच एफ बी डी का अर्थ क्या होगा। तो कैलकुलेट करेंगे फ्रेंड्स इसको इस प्रकार से, जब जी ई सी ए यानी कि A B C D E F G, उसको ए को जो है दो नंबर में विभाजित किया गया, बी को तीन, उसी प्रकार सी को चार, डी को पाँच, तो उसी प्रकार एच एफ बी डी को नाइन सेवन थ्री फाइव से कैलकुलेट थ्री फाइव जो है उसका करेक्ट आंसर निकल के आ जाएगा। क्योंकि ए बी सी डी को अगर नंबर में हम इस प्रकार से लिखें जिस प्रकार से यहाँ पे लिखा गया है, उसी प्रकार से अगर हम बात करें एच की तो एच के लिए नाइन आएगा, एफ के लिए सेवन आएगा, बी के लिए थ्री आएगा और डी के लिए फाइव आएगा। तो इसमें करेक्ट आंसर जो रहेगा ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है। तो वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट जो होती है फ्रेंड्स इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा प्रकाशित की जाती है। तो जो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी रहेगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया वह संविधान संशोधन जिसके तहत जीएसटी पारित किया गया है। तो कौन सा संविधान संशोधन था जिसके द्वारा क्या है जीएसटी को पारित किया गया। तो जिसमें करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन संविधान संशोधन था जिसके तहत क्या है जीएसटी को पारित किया गया था। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारत में वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी लागू कर दिया गया। तो जो भारत में वस्तु एवं सेवा पर जीएसटी लागू किया गया था वो एक जुलाई 2017 से लागू किया गया था। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, एक जुलाई 2017 से वस्तु एवं सेवा पर जीएसटी लागू कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया अमेरिका ने किस देश को दो दशमलव तीन सात अरब डॉलर में हारपून मिसाइल की डील को मंजूरी दे दी। तो हारपून मिसाइल को जो मंजूरी दी गई थी फ्रेंड्स वो ताइवान को दी गई थी। अमेरिका ने जो है ताइवान को 2.37 अरब डॉलर में हारपून मिसाइल की डील की मंजूरी दी थी। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया यूरोपीय संघ के सदस्य ने 2030 तक कितने प्रतिशत उत्सर्जन में कटौती के लिए मतदान किया है। तो यूरोपीय संघ सदस्यों ने 2030 तक 60% उत्सर्जन में कटौती के लिए मतदान किया है फ्रेंड्स। तो उसमें करेक्ट आंसर जो रहेगा ऑप्शन सी रहेगा 60%। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया हाल ही में किस देश ने नो मास्क नो सर्विस नीति को लागू कर दिया है, यानी कि no mask no service policy किस देश ने लागू की है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, बांग्लादेश ने जो है नो मास्क नो सर्विस नीति को लागू किया। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? Which the largest state of India. India का जो है सबसे बड़ा राज्य पूछा गया है तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि राजस्थान। राजस्थान जो है भारत का सबसे बड़ा राज्य है, तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया on which river Bhakra the highest dam in India is, यानी कि फ्रेंड्स में पूछा है कि भारत का सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा किस नदी पर बना है? तो भाखड़ा जो है फ्रेंड्स सतलुज नदी पर बना है, जो कि सबसे ऊंचा बांध है भाखड़ा भारत का। भारत का जो ये भाखड़ा बांध है ये सबसे ऊंचा बांध है जो कि सतलुज नदी पर बना है, तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया where is the first iron steel company of India located, यानी कि फ्रेंड्स से पूछा गया कि भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी कहाँ स्थित है? तो जो भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी है वो जमशेदपुर में स्थित है, तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा कि भारत में पहली आयरन स्टील कंपनी जमशेदपुर में स्थित है, तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया भारत में किस राज्य को भारत का खाद्यान्न भंडार के रूप में जाना जाता है? Which state is India is now as the food grain store of India, यानी कि फ्रेंड्स में पूछा गया कि भारत का किस राज्य को भारत का खाद्यान्न भंडार के रूप में जाना जाता है? तो पंजाब को जो है भारत का खाद्यान्न भंडार के रूप में जाना जाता है, तो उसमें करेक्ट आंसर जो रहेगा ऑप्शन बी रहेगा फ्रेंड्स, पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण होता है, तो वो कौन सा दर्पण है ये पूछा गया है इसमें। तो जो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी रहेगा, यानी कि समतल उत्तल फ्लैट कॉन्केव जो होता है वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाता है, तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी रहेगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, केंद्रीय गृह मंत्री ने हाल ही में सशस्त्र सीमा बल के कामकाज की समीक्षा की है। एस एस बी को पहले के रूप में जाना जाता है, तो किस रूप में जाना जाता है? एस एस बी की फुल फॉर्म पूछी गई है इसमें कि एस एस बी की फुल फॉर्म क्या है। तो केंद्रीय गृह मंत्री ने हाल ही में जो सशस्त्र सीमा बल के कामकाज की समीक्षा की है उसमें एस एस बी को पहले से ही विशेष सेवा ब्यूरो के नाम से जाना जाता है, यानी कि स्पेशल सर्विस ब्यूरो के नाम से जाना जाता है, तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए रहेगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, डीआरडीओ के लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के नौसैनिक संस्करण ने भारतीय नौसेना के किस विमान वाहक पोत पर अपनी पहली सफल लैंडिंग की? तो जिसमें करेक्ट आंसर है आईएनएस विक्रमादित्य के नाम से जो है सफल लैंडिंग की गई थी, पहली सफल लैंडिंग की गई थी, तो जिसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए हो जाएगा, आईएनएस विक्रमादित्य के नाम से जो है पहली विमान पोत पहली सफल लैंडिंग की, तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, टू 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 यानी कि दो सौ बारह स्क्वाड्रन पहला सुखोई थर्टी एम के आई से लैस स्क्वाड्रन किस दक्षिणी राज्य के तंजावुर वायु सेना स्टेशन से संचालित होगा? तो फ्रेंड्स इसमें जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, यानी कि तमिलनाडु से जो है पहला सुखोई थर्टी एम के आई से लेस जो है स्क्वाड्रन जो रहेगा वो तंजावुर वायु सेना स्टेशन से जो है उसको संचालित किया जाएगा। तो उसमें करेक्ट आंसर जो रहेगा ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया मेडागास्कर की चक्रवात प्रभावित आबादी को सहायता प्रदान करने के लिए भारतीय नौसेना के द्वारा चलाए गए मिशन का नाम क्या था? तो जो मेडागास्कर की जो चक्रवात प्रभावित आबादी को सहायता प्रदान करने के लिए जो भारतीय नौसेना द्वारा चलाए गए मिशन का नाम फ्रेंड्स ऑपरेशन वेलिन वेलिना था। तो जिसमें करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी हो जाएगा ऑपरेशन वेनिला। वेनिला जो ऑपरेशन वेलिना था वो जो है नौसेना द्वारा चलाया गया मिशन का नाम था, भारतीय नौसेना के द्वारा चलाए गए मिशन का नाम था। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस शहर में भारतीय तटरक्षक बल ने हाल ही में अपनी C four four eight high speed boat commission की है? तो भारतीय तटरक्षक बल ने हाल ही में फ्रेंड्स मंगलुरु में जो है C four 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 eight high speed boat की कमीशन की है। तो उसमें करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स पूछा गया भारत की सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? तो सबसे अधिक जो भारत में बोली जाती है वो हिंदी बोली जाती है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स जो व्हाट्सअप ग्रुप के माध्यम से आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर रहे हो कि सर ग्रुप में कैसे ऐड होना है, तो उसके लिए आपको फायरमैन की जॉब रिलेटिव वाली क्वेश्चन वाली पीडीएफ खरीदनी होगी। वो खरीदने के बाद आपको व्हाट्सअप ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा, ऐड कर दिया जाएगा और उसके बाद आपको जो है 50% जो सिलेबस है आपका व्हाट्सअप के माध्यम से आपको कवर करवाया जा रहा है, जिसमें कि इस प्रकार के सारे क्वेश्चन है। क्योंकि बीच बीच में आप देख रहे होंगे कि वीडियो में 26 के बाद 27वां क्वेश्चन नहीं आया, उसके आगे के क्वेश्चन नहीं आएंगे, तो वो व्हाट्सअप के माध्यम से मैं जो है पढ़ा रहा हूँ, लगातार व्हाट्सअप ग्रुप के माध्यम से मैं आगे पढ़ा रहा हूँ कि इस प्रकार के क्वेश्चन आपके डीआरडीओ के एग्जाम में आएंगे। तो ग्रुप में ऐड होने के लिए आपको फ्रेंड्स फायरमैन की जॉब रिलेटिव क्वेश्चनों की पीडीएफ खरीदनी होगी, जिसमें कि रीजनिंग भी है और जीके भी है और जॉब रिलेटिव क्वेश्चन आंसरों की पूरी 450 प्लस क्वेश्चन उस पीडीएफ में अवेलेबल है, वो खरीद लीजिए आप और इजीली आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक प्रश्न पत्र में दो भाग ए और बी होते हैं, प्रत्येक में 12 प्रश्न होते हैं। यदि किसी छात्र को भाग ए से 10 और भाग बी से 10 चुनने की आवश्यकता है तो वो कितने तरीकों से कर सकता है? ये क्वेश्चन भी मैं आपको, ये जो क्वेश्चनों की पीडीएफ है मैंने व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से आपको अवेलेबल करवा रखी है। इसमें जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन इस ए इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि बत्तीस छः सौ सत्तर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कैलकुलेशन करके मैंने साइड में दिखा रखा है, कुछ इस प्रकार से कैलकुलेट करके आप इसको आसानी से निकाल सकते हो। तो इसमें करेक्ट आंसर जो रहेगा ऑप्शन ए रहेगा फ्रेंड्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया एक टैंक को भरने के लिए एक साथ दो नल ए और बी खोले जाते हैं, दोनों नल समय में टैंक को भरते हैं, लेकिन एक्स यदि बी अलग से टैंक भरने के लिए एक्स से 25 मिनट अधिक समय लग लेता है। एक्स मतलब जिसको क्यों कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है वो 25 मिनट अधिक समय ले रहा है, और बी को टैंक भरने के लिए एक्स से 49 यानी कि उनपचास मिनट अधिक समय लग रहा है, तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। एक्स का मान पूछा गया है इसमें, तो जो एक्स का मान हो जाएगा वो 35 मिनट हो जाएगा। 35 मिनट इसमें करेक्ट आंसर रहेगा। तो इसमें करेक्ट आंसर है, कैलकुलेशन करके मैंने साइड में दिखा रखा है, कुछ इस प्रकार से कैलकुलेट किया जाएगा और ईजिली आप इसको निकाल सकते हो 35 मिनट। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड जो है जनरल इंग्लिश से संबंधित है, जो क्वेश्चन में पूछा गया ट्रस्ट इन गॉड खालिस्तान dot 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 do the right, यानी कि फ्रेंड्स में पूछा गया कि trust in God and do the right, and इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इसमें करेक्ट आंसर है, तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा friends, trust in God and do the right. Next question है friends, we travelled Khalistan dot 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 a boat to reach Sri Lanka, यानी कि फ्रेंड्स में पूछा गया है कि we traveller, तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि बाई इसमें खालिस्तान जो डॉट डॉट पे आएगा वो बाई आएगा, यानी कि we travelled by a boat to reach Sri Sri Lanka, यानी कि इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, which of the following is the northern most point of India, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे उत्तरी बिंदु है? तो उत्तरी बिंदु पूछा गया तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि इंडियन को इंदिरा कर्नल, इंदिरा कर्नल जो है फ्रेंड्स भारत की सबसे उत्तरी बिंदु को इंदिरा कॉल के नाम से जाना जाता है। यह 5764 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, 5764 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है ये इंदिरा कॉल। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा इंदिरा कॉल। तो इसमें करेक्ट आंसर जो है फ्रेंड्स ऑप्शन बी हो जाएगा। ये पीडीएफ जो है फ्रेंड्स मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से अवेलेबल करवा चुका हूँ, कंप्लीट पीडीएफ।
जॉब रिलेटिव इस प्रकार के कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं डीआरडीओ फायरमैन के एग्जाम में, जैसे कि kitchen fire are the most common type of fire in a home, this is because, यानी कि फ्रेंड्स में पूछा है घर में रसोई की आग सबसे आम प्रकार की आग है, यह है क्योंकि जो होता है फ्रेंड्स घर रसोई में जो है आग लग जाती है, किस कारण से लगती है ये पूछा गया है। तो इसमें ऑप्शन बी इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि खाना बनाने के बाद हम लावारिस अगर आग को ऐसे ही छोड़ देते हैं, खाना बन गया और आग को हमने ऐसे ही छोड़ रखा, गैस को ओपन छोड़ रखा, तो आग लगने की संभावना होती है। तो इसमें करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स। तो कुछ इस प्रकार की जो है फायरमैन की पीडीएफ अवेलेबल है।
जो मैंने हंड्रेड आर एस में आप लोगों को देने की बात की थी, जो जिसमें कि फिफ्टी परसेंट सिलेबस आपका कवर है और फिफ्टी परसेंट सिलेबस जो है मैं व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से आपको कवर करवा रहा हूँ, जिसमें कि कई पी डी एफ को मैं आप तक पहुँचा भी चुका हूँ। जितने लोगों ने फी फायरमैन की जो है पीडीएफ खरीद ली है उन सबको जो है धीरे धीरे मैं जो है जनरल इंग्लिश, जनरल अवेयरनेस और मैथ रीजनिंग इससे रिलेटिव क्वेश्चनों की पीडीएफ जल्दी से जल्दी अपडेट करवा रहा हूँ व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से। तो मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसी नेक्स्ट वीडियो की अपडेट में।